गुड मॉर्निंग किड्स बेटा। आज हम बेटा क्या कहते हैं, बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट चीज़ कर रहे हैं, बेसिक कॉन्सेप्ट्स होते हैं अकाउंटिंग का, उसकी एक चीज़ करते हैं एक्सपेंस। एक्सपेंस क्या होता है बेटा, ठीक है बेटा, आसान अल्फाजों में मैं समझाऊंगा ताकि आपको समझ आ जाए। एक्सपेंस क्या होता है? An expense is the money use in business to create revenue और इनकम। आसान अल्फाज में क्या कहेंगे? An expense is the money, ठीक है बेटा। एक्सपेंस क्या होता है, क्या कहते हैं, पैसा होता है, ठीक है बेटा, खर्चा किया जाता है कारोबार के अंदर बेटा, <coughs> टू क्रिएट रेवेन्यू और इनकम, ताकि कमाई हो सके। टू क्रिएट यानी क्रिएट रेवेन्यू और इनकम यानी कमाई, जन कमाई क्रिएट हो सके बेटा। खर्चा किया जाता है, एक्सपेंस एक, एक्सपेंस एक चीज है जो पैसा खर्चा किया जाता है, क्या कहते हैं, ताकि कमाई की जा सके। रेवेन्यू और इनकम का मतलब कमाई होता है बेटा, ठीक है बेटा। तो खर्चा, खर्चा स्पेंड किया जाता है, खर्चा वो चीज होती है जो स्पेंड किया जाता है, पैसा खर्चा, पैसा स्पेंड किया जाता है ताकि कमाई जनरेट की जा सके, कमाई क्रिएट की जा सके बेटा। रेवेन्यू और इनकम का मतलब कमाई होता है बेटा या इनकम होता है बेटा, ठीक है बेटा। तो दो किस्म के खर्चे होते हैं बेटा, दो किस्म के खर्चे होते हैं बेटा कारोबार के अंदर। एक होते हैं डायरेक्ट एक्सपेंस और एक इनडायरेक्ट एक्सपेंस। डायरेक्ट एक्सपेंस होता है और एक इनडायरेक्ट एक्सपेंस होता है, दो टाइप्स होती है खर्चों की बेटा। अब डायरेक्ट एक्सपेंस क्या होते हैं? डायरेक्ट एक्सपेंस क्या होते हैं? Expense relate to the production और परचेजिंग। वो खर्चे जो कोई चीज बनाने में या जब हम कोई चीज खरीदने जाएं तो उसके अंदर खर्चे जो होते हैं वो क्या कहते हैं, डायरेक्ट एक्सपेंस कहलाते हैं। मिसाल के तौर पे आप चाइना से माल खरीदने जाओगे, क्योंकि आप दुनिया भर से चाइना से सामान खरीदने जाते हैं लोग, तो उसके अंदर गवर्नमेंट की ड्यूटी देनी पड़ती है, कन्वेंस का खर्चा होता है, वेजेस का खर्चा होता है, तो ये क्या परचेजिंग होता है ना बेटा, तो ये परचेजिंग बाहर के मोबाइल से करते हैं तो भी डायरेक्ट एक्सपेंस कहलाता है, ठीक है। या प्रोडक्शन से रिलेट करते हैं, प्रोडक्शन यानी वो डायरेक्ट एक प्रोडक्ट बनाएगा, वो, वो खर्चा जो होगा वो क्या कहते हैं, डायरेक्ट एक्सपेंस कहलाएगा। मिसाल के तौर पे अगर एक आपकी एक पेंसिल फैक्ट्री है, पेंसिल फैक्ट्री है बेटा तो अगर आप क्या कहते हैं, पेंसिल फैक्ट्री में पेंसिल बनाओगे तो उसकी फैक्ट्री में प्रोडक्शन करोगे तो आपको मजदूरों को वेजेस देनी पड़ेगी। वेजेस क्या होती है? दिहाड़ी होती है। मतलब रेगुलर रेगुलर मंथली रेगुलर देना पड़ेगा ना आपको मजदूरों को तो वेजेस कहलाता है। कन्वेंस का खर्चा होगा, माल लाने में खर्चे, खर्चा होगा बेटा तो कैरिएज इन कहलाएगा। कोई भी चीज आएगी फैक्ट्री के अंदर तो कन्वेंस तो लगेगा ना बेटा, माल में गाड़ी का खर्चा तो लगेगा ना बेटा। तो वो प्रोडक्शन में गवर्नमेंट को ड्यूटी तो देनी पड़ती है, ये तो परचेजिंग का है। फिर पैकिंग, ये भी परचेजिंग का, ये पैकिंग बाहर के ममालिक से आता है तो पैकिंग भी बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट प्ले करती है। आपकी पैकिंग बहुत अच्छी होनी चाहिए बेटा, ठीक है बेटा। तो ये भी है। इसके अलावा क्या, इसके अलावा क्या है, फैक्ट्री का फ्यूल। जब बेटा क्या कहते हैं फैक्ट्री के अंदर चीज बनती है तो पेट्रोल की कंजम्पशन होती है, गैस की कंजम्पशन होती है, फिर फैक्ट्री के मेंटेनेंस कॉस्ट भी होती है बेटा। तो ये तमाम बेटा डायरेक्ट एक्सपेंस कहलाते हैं, ठीक है। वो खर्चे जो होते हैं जो कमाई को जनरेट तो करते हैं लेकिन प्रोडक्शन से रिलेट करता है बेटा, ठीक है बेटा। फायर इंश्योरेंस भी बेटा जरूरी चीज होती है फैक्ट्री के अंदर। तो ये तमाम खर्चे हैं, तो ये, ये डायरेक्ट एक्सपेंस होते हैं बेटा। एक्सपेंस रिलेटेड द प्रोडक्शन और परचेजिंग, ठीक है, यानी वो खर्चे जो चीज को फैक्ट्री तक लाने में या फैक्ट्री को उसका प्रोडक्ट, उसकी क्या कहते हैं प्रोडक्ट बनाने में जो लगते हैं वो डायरेक्ट एक्सपेंस होता है। मैं उम्मीद करता हूं कि आपको समझ आ गया होगा बेटा। अब दूसरे क्या होते हैं, इनडायरेक्ट एक्सपेंस होते हैं। इनडायरेक्ट एक्सपेंस क्या होते हैं, वो खर्चे जो डायरेक्ट नहीं होते तो इनडायरेक्ट कहलाता है बेटा। जो डायरेक्ट नहीं होगा वो इनडायरेक्ट कहलाएगा ना, ठीक है। इनडायरेक्ट खर्चे क्या होते हैं, जो जब भाई प्रोडक्शन हो गई तो फिर आपको वो चीज बेचनी भी तो है ना, तो वो सेल्स, सेल करने में मदद देती है। मतलब वो खर्चे जो अगर नहीं करेंगे तो आपकी सेल नहीं हो पाएगी। मिसाल का सैलरी एक्सपेंस, आपको उसके सारा जो जितना भी प्रोडक्शन हुआ है उसका खर्चे के लिए आपको ऑफिस के अंदर आपको नौकर रखने पड़ेंगे जो रिकॉर्ड रखें, तो उनको तनख्वाह देनी पड़ेगी बेटा। तनख्वाह क्या होती है, जो महीने के बाद दी जाए वो तनख्वाह होती है। और वेजेस क्या होती है, दिहाड़ी क्या होती है, जो मजदूरों को दी जाती है जो प्रोडक्शन करते हैं बेटा। ये क्या होता है, ये ऑफिस के अंदर काम करते हैं बेटा, ठीक है बेटा। तो इनडायरेक्ट एक्सपेंस होता है। फिर रेंट क्या होता है, रेंट किराया होता है बेटा, किराया भी खर्चा होता है बेटा। कारोबार के अंदर किराया जो होता है वो भी खर्चा होता है, वो भी सेल अगर नहीं होगी, अगर आप किराया नहीं दोगे तो वो काम होगा ही नहीं फैक्ट्री में, तो सेल कैसे होगी आपकी, ठीक है बेटा, रुक जाएगी। स्टेशनरी बेटा, ऑफिस के अंदर जितने भी इंप्लॉय होंगे वो स्टेशनरी तो इस्तेमाल करेंगे ना बेटा, तो इनडायरेक्ट एक्सपेंस है। फिर गवर्नमेंट को टैक्स भी देना पड़ेगा बेटा, ये इंपोर्ट ड्यूटी तो एक अलग टैक्स है, वो तो लाने में खर्चे होते हैं। इसके अलावा कंपनी गवर्नमेंट को सेल टैक्स देना पड़ता है, ठीक है बेटा, और बहुत सारे टैक्सेस देने पड़ते हैं बेटा, बिजली के बिल होते हैं, ठीक है, ये तमाम खर्चे होते हैं बेटा, ठीक है बेटा, तो वो इनडायरेक्ट एक्सपेंस में आते हैं। इंटरेस्ट एक्सपेंस भी खर्चा होता है बेटा, ठीक है बेटा। इंटरेस्ट एक्सपेंस क्या होता है बेटा, इंटरेस्ट एक्सपेंस कौन सा खर्चा होता है बेटा, मतलब आप भाई अब फैक्ट्रियां लगाई होगी तो आप फैक्ट्री उसके लिए आपको मशीनें खरीदी होंगी, फैक्ट्री लगाई तो और सारे बेशुमार खर्चे किए होंगे, उसकी उसकी क्या कहते हैं, उसकी आपने पूरी बिल्डिंग बनाई होगी तो उसके हो सकता है आपने बैंक से लोन लिया हो तो बैंक से तो सूद तो देना पड़ेगा ना आपको, तो ये इंटरेस्ट एक्सपेंस भी है। तो ये तमाम एक्सपेंस है बेटा, डायरेक्ट एक्सपेंस और इनडायरेक्ट एक्सपेंस बेटा, ठीक है बेटा। एक्सपेंस क्या होते हैं जल्दी से मैं दोबारा से बता दूं, खर्चे वो होते हैं जो क्या कहते हैं, जो स्पेंड किए जाएं ताकि रेवेन्यू और रेवेन्यू और इनकम जनरेट हो सके। अगर खर्चे नहीं किए जाएंगे तो रेवेन्यू और इनकम जनरेट नहीं होगा बेटा, ठीक है बेटा। तो डायरेक्ट एक्सपेंस और इनडायरेक्ट एक्सपेंस है बेटा। बेटा अगर समझ ना आया होगा तो एक दो दफा वीडियो देख लें तो और बेहतर समझ आ जाएगा बेटा। और बेटा लाइक और सब्सक्राइब और बेल आइकन पे क्लिक जरूर कर दें बेटा, ताकि बेटा मैं इसी तरह वीडियो मोटिवेट होके बनाता रहूं और आपको अच्छे से अच्छा समझाता रहूं। मुझे भी तो मोटिवेशन की जरूरत रहेगी ना बेटा, तो आप प्लीज सब्सक्राइब का बटन दबा दें और वीडियोस एक दो दफा वॉच कर लें ताकि बिल्कुल कॉन्सेप्ट आपके आपकी रूह तक चला जाए, ठीक है बेटा। बेसिक कॉन्सेप्ट क्लियर होंगे तो अकाउंटिंग आसान हो जाती है, ठीक है बेटा। मैं उम्मीद करता हूं आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। Good bye.